इस तरह से हमारे चामल बनाने जा रहे हैं इसके लिए हमने सबसे पहले एक गिलास चामल लिए हैं इसमें मैं घर में जैसे चार या पांच लोगों के लिए एक गिलास चामल बनाती हूं तो हमने एक गिलास चामल ले लिए हैं यदि आप दो जणे हैं तो इसका हाफ लेके औ घ्रावार के लिए अब भीगाओं चामल के लिए मसाले करये भाएज कुलाओं में हम जीरा ढलेंगे एक zajmatch फिर हम अल्दी नेगे धिसी हुई है मैं तेज ना हो तो एक zajmatch डालेंगे वह अपनी च्छभादन सार एक या डैश चमछ डालेंगे और उसके बा athletic है काली मिर्च है ये एक चुटकी वर फिर हम दालचिंगी आदी चम्चु मच दालेंगे में हमने सारे सब्जय काट लिए हैं इसके लिए हमने सबसे पहले हमने सिन्दा मिर्च काट ली एं एक सिन्दा मिर्च है थोड़ी सी पत्तागो भी है एक निम्बू है और दो प्याज है इसको बारिक-बा इसमें हम इसमें यह गीघ हम आप तेल या घी जोभी आप यूजर करते हो जो डाल सकते हो इसमें 1 या और 5 जाम्द्र जीरा डाल потब गहा है अब हम इसमें एक चमच जीरा डाल देंगे फिर हम इसमें हल्दी डालेंगे फिर हम गैस को कम कर देंगे और अब इसमें हम तेज पत्ता डाल देंगे अब इसमें एक डाल चीनी डाल देंगे फिर हम इसमें देर देर करके सारी सब्जियां डाल देंगे परले हम तमाटर डाल देंगे फिर इसमें हम क्याद जातेंगे इसमें अद्रक लस्टन और रिमेज का पेस्ट डाल देंगे फिर हम इसमें मटर डाल देंगे पत्ता गोवी अधी खाते हों तो आप डाल दीजिए नहीं तो इसको इसकीप करते हैं तो मैं यहां पे पत्ता गोवी भी डाल देंगे और फिर हम इसमें तोयगी डाल देंगे अधी फिर खाते हों तो डाल देना नहीं तो इसकीप कर देना फिर हम इसमें आलू डाल देंगे फिर हम इसको सोते कर लेंगे और इसको ला लेंगे सब्जियों को इस सब्जियों को हम इलाते हैं तोड़ी दो देर चमचम इसमे नमकडार देंगे मिर्ची यदि तेज है तो लाल मिर्ची इसमें आदर चमच अपने इसाफ से डाल सकते हो फिर हम इसमें दाल चीनी पाउडर डाल देंगे आदी चमच फिर हम इसमें काली मिर्च इसी हुई आदी चमच इसमें तोड़ा सा गरम मसाला भी एड़ कर देंगे यदि खाते हो तो डालना नी तो इसकी कर देना फिर आप इसमें पानी में भीगे वे यह जावल आदी गंटा पानी में भीग चुके हैं और आप इसको फुकर में डाल देंगे अपिर आप इसको विलादे एड़ इसको बादे आप इसको बादेगे और फिर हम लास्ट में हम फिर आदा निम्बू इसमें निचोड देंगे इससे चावल खिले-खिले और अच्छे बनेंगे फिर हम इसको फिर से ही ला देंगे फिर इसमें पानी डाल देंगे कि अगरा देगे और एक सीटी आने तक इसको फूल फ्लेमVer को पयाँ कुलाओ के लिए कुलाओ के लिए और निकती है और रूम इसको बंद पुट कर देंगे और फिर हम 10 मिनेत तक इसको पक्ने देंगे और फिर खुलने के बाद हम आपको सर्फ करते वे दिखाई हैं अब हमने बना लिए और अब इस पुलाव को मिक्स कर लेंगे पिर हम चाओं लोको मिक्स कर लेंगे शया जाएंगे ज्यादा रोड़ेंगे नहीं तो चामर तूच जाएंगे आराम से सब्सक्राई होप्र नीचे कर लेंगे और इस तरह से ब़ूल में डालेंगे अब इसको बूल में डालेंगे अब फिर हम इसके उपर दन्या की पत्तियों से इसको वानिश कर देंगे और फिर इसमें पोद देने की पत्तियों से हम इसको सजा देंगे इस तरह से हमारे चाउन अभी खाने के लिए तयार हैं और आप इसको चटनी या दई के साथ इसको सारू कर सकते हैं कर देने कार देन्या कर दो कर सकते हैं